हाई फ्रेंड्स आज मैं आपको दिखा रही हूं कौसानी जो कि उत्राकंड का बहुत ही खुबसूरत विलेज है गाउं एग और इसका फर्स्ट पार्ट मैंने अल्रेडी वीडियो बनाया हुआ है तो आज मैं आपको ले जा रही हूं यह है वहांका फेमस ठी गार्डन और यह में कौसानी शेहर से शेहर तो नहीं उसको टाउन कह सकते हैं विलेज कहते हैं कौसानी में बजार से यह करीब दो किलो मीटर अंदर की तरफ है और यह इतना खुबसूरत है चारों तरफ हर्याली और यह पूरे स्टेप्स बने में हैं सीड़ी दार आपको सीड़ी से पूरा नीचे तक ट्रेल जाता है और पूरा चाय की पत्ती के गार्डन से पूरा भरावा है टी गार्डन से और हमें तो इतना खुबसूरत यह जगा लग रही थी पास में एक छोटी सी जहन्ने की तरह एक बहता है छोटा सा स्ट्रीम बहती है पास में उसकी इतनी खुबसूरत अवास और चारो तरह पूरा घना जंगल चाय के पौधों के अलावा भी यहां पर बहुत सारे चीड और देवदार के पेड़ और कई किसम के पेड़ है बहुत ही घना जंगल है तम ग्रीनर इसे भरा विया जगा है और सामने ही खुबसूरत हेमालियन रेंज दिखाई देगा यहार से बहुत ही सुन्दर द्रिशूल पंचुली नंदा देवी चौकमबा वगेरा का बहुत ही खुबसूरत द्रिश्च है और आप डिसम्बर में भी आएंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा हम लग नवंबर के एंड में आये थी यहां पर और बहुत ही खुबसूरत था बहुत ज़्यादा ठंड नहीं थी ठीक थी मैनेजेबल थी और इतने फ्रेश ऑक्सिजन अगर आपको ऑक्सिजन चाहिए फ्रेश ऑक्सिजन यह उत्राखंड का फे देखने लैंग जगह है यह मसी प्लेसिस के अंदर पढ़ता है अगर आप कभी कौसानी आए या फिर आप अल्मोडा रानिकेट की तरफ भी आए तो रानिकेट से करीब दो गंडे की दूरी है कौसानी की और कौसानी में बहुत सारी जगह हैं देखने लैग सबसे बड़ी यह जगह है हिमालियन रेंज एनका टी गाड़न बहुत ही फेमस है आपको दाडजीलिं या दूर-दूर जाने की कही जगह जरुड़त नहीं है आप दिली से आसपास से यूपी वगरा से आप आसानी से आ सकते हैं यह आना भी कठिन नहीं है यह आपर आना भी काफी असान है तो अगर आप खूब सूरत अड़ी भरी बादियों में कुछ टाइम बिताना चाते हैं सुकून से तो ये जगा आपके लिए must see places में है must visit place आप जरूर आए यहाँ पर और आप उत्रा खड़ना रहे हैं तो कौसानी को आप जरूर ने इंक्लूट करिए अपने आइटिनरे में वीडियो में तो ये आपको उतना पता नहीं लगेगा पर यहाँ इतनी अच्छी खुश्बू है इतने पेड़ पोदों की इतनी अच्छी खुश्बू लगता है कि मलब और 20 साल उमर हमारी पढ़ गई है इतनी खुश्बू इतना ऑक्सीजन से भरावा है और इतने यहाँ पर बर्ड लाइफ इस वेरी रिच और पेड़ पॉडो का अतना नाम तो पता नहीं है बहुत ही खुश्बू बहुत ही ज्यादा खुश्बू सूरत है अब प्लीस जोंट मिस दिस प्लेस थैंक्स फॉर अगर आप कभी आए तो जरूर इस जगा को प्लीस इंक्लूट कीजिए ठीक है मिलते हैं फिर एक और वीडियो में